नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। दोस्तों, आज मैं आप सभी को ट्रिपल सी के बत्तीस अति महत्वपूर्ण True and False के प्रश्न बताऊंगा। ये बार बार रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, जितने भी मैं आज बताऊंगा कई बार पूछे जा चुके हैं ये, तो वीडियो ध्यान से देखना है। और वीडियो के आखिरी में दो क्वेश्चन पूछूंगा आपसे True and False का, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। कमेंट ज़रूर किया करो, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कमेंट करते हो आप सब तो, और मुझे खुशी होती है कौन-कौन मेरी वीडियोस को देखता है और इंटरेस्टेड हो आप सब। और दोस्तों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन उसको ब्लैक कर दो और घंटी भी दबा देना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अब हमारे सामने पहला क्वेश्चन है, ईमेल आईडी बनाते समय स्पेशल कैरेक्टर का इस्तेमाल किया जा सकता है, तो ये सत्य है। क्यों? क्योंकि ईमेल आईडी जब हम बनाते हैं तो देखो अंडर स्कोर भी यूज़ करते हैं और डॉट भी यूज़ करते हैं, डैश भी यूज़ करते हैं, तो हम यूज कर सकते हैं। कुछ ऐसा स्पेशल कैरेक्टर होता है जैसे हैज़, हैज़ नहीं यूज़ कर सकते, लेकिन इसमें ये बताया गया है कि किया जा सकता है, तो हाँ कुछ तो किया जा सकता है, इसलिए ये सत्य है। तो नेक्स्ट है, पावर पॉइंट की स्लाइड शो में साउंड जोड़ा जा सकता है, तो हाँ ये भी सत्य है, जोड़ा जा सकता है। इस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं, आपको कंप्यूटर में नॉलेज हो तो आप आसानी के साथ True and False का क्वेश्चन कर सकते हो। मैंने दो वीडियो बनाया है बहुत स्पेशल कंप्यूटर के लिए, जिस, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ज़रूर देख लेना, तो आपका बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा कंप्यूटर में। डॉस एक मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये असत्य है क्योंकि ये सिंगल है, मल्टीटास्किंग नहीं होती, ठीक है। अब फोर नंबर देखते हैं, मनुष्य के विपरीत कंप्यूटर की मेमोरी सीमित होती है, ये भी सत्य है क्योंकि देखो कंप्यूटर में जो मेमोरी होती है उसका लिमिट होता है one G B, two G B, four G B, तो लिमिट होता है। लेकिन जो मनुष्य हम लोग हैं कोई लिमिटेशन नहीं होता, तो इसलिए ये सत्य है, ठीक है। अब अगला देखते हैं, अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, स्प्रेडशीट में ऑडियो वीडियो जोड़ा जा सकता है। स्प्रेडशीट मतलब होता है जो एक्सेल में हम लोग काम करते हैं उसको स्प्रेडशीट बोलते हैं, तो उसमें ऑडियो वीडियो नहीं जोड़ा जा सकता, ये असत्य है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, मोबाइल फ़ोन फुल डुप्लेक्स का उदाहरण है, तो ये सत्य है। फुल डुप्लेक्स मतलब क्या होता है, जो रियल टाइम कम्युनिकेशन होता है मोबाइल से। देखिए हम लोग जब बात करते हैं तो रियल टाइम होता है, तुरंत जो भी बोलते हैं उधर भी पहुंचता है इधर भी पहुंचता है, तो हम लोग रियल टाइम पूरा कम्युनिकेशन करते हैं, तो इसलिए वो जो मोबाइल फ़ोन होता है वो फुल डुप्लेक्स का उदाहरण है। हाँ ये सत्य है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं, सेवन नंबर है, किसी कंप्यूटर के आईपी एड्रेस को बदला नहीं जा सकता। ये असत्य है, बदला जा सकता है। आईपी एड्रेस जो होता है उसको हम चेंज करा सकते हैं, ठीक है। और एट नंबर, एक बाइट आठ बिट के बराबर होता है, तो ये सत्य है। अगर ये पूछ ले एक बाइट नौ बिट के बराबर होता है या सोलह बिट के बराबर, बीस बिट के बराबर, तो वो असत्य हो जाएगा। इस तरह से भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। पिछली बार पूछा गया था एक बाइट सोलह बिट के बराबर होता है, तो वो असत्य था, लेकिन अगर आठ बिट पूछ ले तो ये सत्य है। तो आपको ये पता होना चाहिए एक बाइट में आठ बिट होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब। अब नाइन नंबर है, प्रिंटर एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। तो प्रिंटर आपको पता है आउटपुट डिवाइस होता है, इनपुट डिवाइस होता नहीं है, तो इसलिए यह असत्य हो जाएगा। और टेन नंबर, स्पाइडर एक प्रोग्राम है जो वेब पर न्यू एड्रेस सर्च करता है, तो ये सत्य है। स्पाइडर एक ऐसा प्रोग्राम है जो जो नए नए वेबसाइट बनते हैं, नए नए वेब पेजेस बनते हैं, तो उसके एड्रेस को ये सर्च कर लेता है। तो चलिए नेक्स्ट, एम एक्स एक्सेल में सेल की चौड़ाई पाँच इंच से ज़्यादा नहीं हो सकती, ये असत्य है, पाँच इंच से ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। तो एम एस एक्सेल में ऐसा होता है, पाँच इंच से ज़्यादा हो सकता है, इसलिए असत्य है। अब ट्वेल्व नंबर है, कैंसिल और एंटर बटन फार्मूला बार पर दिखाई देते हैं, तो ये सत्य है। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक्सेल में एक साथ अनेक रॉ नहीं जोड़ी जा सकती, तो ये असत्य है। क्यों? क्योंकि एक्सेल में एक साथ कई सारी रॉ जोड़ी जा सकती हैं। अगर आपने कभी काम किया होगा तो पता होगा आपको। अब फोर्टीन नंबर, विंडो थर्टी टू मतलब थर्टी टू बिट एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये असत्य है। क्यों असत्य है? क्योंकि विंडो थर्टी टू जो होता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बल्कि ऑपरेटिंग सिस्टम का एक पार्ट होता है। थर्टी टू बिट, सिक्सटी फोर बिट, तो विंडो सेवन होता है, विंडो एट होता है, तो उसमें पार्ट होता है सिक्सटी फोर बिट, थर्टी टू बिट, तो ये असत्य हो जाएगा। अब नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर है, विंडो जी यू आई और मल्टीटास्किंग फीचर उपलब्ध कराता है, तो हाँ कराता है। जी यू आई मतलब ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, ठीक है। फुल फॉर्म का वीडियो मैंने बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है वो, क्योंकि दो तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाएगा, तो उसको आप ध्यान से पूरा देख लेना। और शॉर्टकट की का भी पूछा जाता है, वो भी देख लेना, और अच्छे से आप पढ़ के जाना, इजीली हो जाएगा, टेंशन नहीं लेने का। अब सिक्सटीन नंबर है, window seven single user multitasking operating system है, तो ये सत्य है। सिंगल यूज़र तो होता है लेकिन मल्टीटास्किंग होता है, ठीक है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना प्लीज़। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सेवनटीन नंबर है, कंट्रोल प्लस स्टार कुंजियाँ अलाइनमेंट के लिए प्रयोग की जाती हैं, तो ये असत्य है।
एटीन नंबर देखते हैं, मोडेम का संबंध फ़ोन लाइन से होता है, तो ये सत्य है, जो मोडेम होता है फ़ोन लाइन के लिए ही होता है स्पेशल। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं नाइनटीन नंबर, करेंसी का एक्सेल में डॉलर का निशान होता है। एक्सेल में जो करेंसी का निशान होता है वो डॉलर ही होता है, ये एकदम सत्य है। ट्वेंटी नंबर देखते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर और यूजर के बीच इंटरफेस प्रोवाइड करता है, तो ये सत्य है, यही तो करता है ऑपरेटिंग सिस्टम। अब नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी वन है, डॉस प्रॉम्प्ट पर पहुंचने के लिए रन का प्रयोग नहीं किया जा सकता, तो ये गलत है। रन कमांड का प्रयोग करके हम डॉस प्रॉम्प्ट पर पहुंच सकते हैं। ट्वेंटी टू, विंडो में डिलीटेड फाइल वापस नहीं लाई जा सकती, तो ऐसा कुछ नहीं है, विंडो में जो भी फाइल हम डिलीट करते हैं उसको वापस भी ला सकते हैं, कई सारे ऑप्शन होते हैं उसके, तो लाया जा सकता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर एक आउटपुट डिवाइस है, तो ये सत्य है, मल्टीमीडिया जो प्रोजेक्टर होता है वो आउटपुट डिवाइस होता है। ट्वेंटी फोर, हाल ही में खोली गई फाइल्स डॉक्यूमेंट लिस्ट में स्टोर होती है, तो ये सही है, ऐसा होता है। जो हम जस्ट काम करते हैं, जो तुरंत खोलते हैं, वो डॉक्यूमेंट लिस्ट में स्टोर हो जाती है। ठीक है, आप वो वीडियो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। बहुत कुछ मैंने उसमें डिस्कस किया है कंप्यूटर के बारे में। पिछली वीडियो में मैंने आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पर काफ़ी डिस्कस किया था, बहुत इंपॉर्टेंट। फिर आने वाले दिनों में फिर लाऊंगा मैं वीडियो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर, पैन का पूरा नाम प्राइवेट एरिया नेटवर्क है, ये बिल्कुल गलत है। पैन का पूरा नाम होता है परमानेंट अकाउंट नंबर। ठीक है, फुल फॉर्म का वीडियो देख लेना आप। ट्वेंटी सिक्स, इंटरनेट को ही हम लोग वेब पेज कहते हैं, ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं। इंटरनेट एक तरह का नेटवर्क होता है जिस पर हम वेब पेज को देख सकते हैं, चला सकते हैं। इन वेब पेज पे सूचनाएं मिलती हैं, इन्फॉर्मेशन जो भी होता है तो आपको पता ही होगा, तो ये असत्य हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर, नेटवर्क का प्रमुख कार्य डाटा व संसाधनों को शेयर करना होता है, बिल्कुल सही है, ये यही काम करता है नेटवर्क। ट्वेंटी एट, स्टार्ट बटन सदैव टास्क बार पर स्थित होता है, ये भी बिल्कुल सत्य है, स्टार्ट बटन टास्क बार पर ही होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी नाइन, वर्ड में ग्राफिक्स को हेडर व फुटर में जोड़ सकते हैं, बिल्कुल सत्य है ये, वर्ड में ग्राफिक्स को हम लोग हेडर और फुटर में बिल्कुल जोड़ सकते हैं। एन ओ एस का पूरा नाम नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो बिल्कुल ये भी सही है। एन ओ एस का मतलब होता है नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम। अब नेक्स्ट थर्टी वन, एक्सेल के ग्रिड लाइन को प्रिंट किया जा सकता है, तो बिल्कुल किया जा सकता है। अब थर्टी टू नंबर आज का आखिरी है, लाइनक्स एक प्रचलित जी यू आई ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये सत्य है, आपको पता भी होगा लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। जी यू आई मतलब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। दोस्तों अब बारी आज के क्वेश्चन का, उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना।
और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना। तो चलिए क्वेश्चन पर आते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, इंटरनेट में प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज जावा है। इसका आपको जवाब देना ये सही है या गलत। पिछले वीडियोज़ में मैंने डिस्कस किया था इन सब के बारे में। और क्वेश्चन नंबर टू है, कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई बाइट होती है, ये सही है या गलत। इन दोनों का आंसर आपको देना है और आंसर ज़रूर लिखा करो कमेंट बॉक्स में, मुझे बहुत अच्छा लगता है और पता चल जाता है कौन-कौन वीडियो देख रहा है, कौन-कौन इंटरेस्ट ले रहा है, तो आंसर ज़रूर दिया करो। फिर दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप सभी को ऑल द बेस्ट और आप सबके सपने अपने हो जाएं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।